हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे हैं। और आज बात करने वाले हैं open book examination. देखिए, आप सभी को पता होगा कि जो यूनिवर्सिटी की एग्ज़ाम है, यूनिवर्सिटी की जो एग्ज़ाम होने वाली है वो स्थगित कर दी गई थी और अभी उनको प्रमोट की बातें चल रही हैं। तो देखिए, हर साल प्रमोट करना ये भी उचित नहीं रहेगा, स्टूडेंटों को बहुत इससे हानि पहुंचती है प्रमोट करने से। वैसे कि काफ़ी स्टूडेंट हैं जिनको अच्छा भी लगता है प्रमोट होना, परंतु जो स्टूडेंट अपनी तैयारी करते हैं उनको प्रमोट होना पसंद नहीं है। तो इस वजह से देखिए, जो सरकार है उसने नए फैसले लिए हैं, वो है कि जो फाइनल ईयर है, फाइनल ईयर वालों को कुछ अलग तरीके से एग्ज़ाम ली जाए और यदि ज़्यादा कोरोना इसी तरह से बढ़ता रहता है तो फिर फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर वालों की भी इसी तरह से एग्ज़ाम ली जाएगी। मान लीजिए फर्स्ट ईयर वालों को प्रमोट कर दिया जाता है। देखिए, फर्स्ट ईयर वालों को ही प्रमोट होने के चांसेज हैं, बिल्कुल पिचहत्तर परसेंट चांसेज हैं, परंतु जो सेकंड ईयर के स्टूडेंट हैं उनके बिल्कुल भी चांसेज नहीं है, क्योंकि सेकंड ईयर में जो स्टूडेंट आए हैं वो फर्स्ट ईयर में प्रमोट होकर फिर सेकंड ईयर में आए हैं, तो इस वजह से उनको इस बार प्रमोट करने का कोई आधार नहीं है। तो इसे देखिएगा एंड तक, open book examination किस प्रकार से लिया जाता है, इसके अंदर किस प्रकार का आपका पेपर आएगा और किस प्रकार के आपके क्वेश्चन आते हैं और कितना टाइम आपको मिलता है, सब कुछ मैं आपको इसी वीडियो में क्लियर करवा दूंगा, तो एंड तक बने रहिएगा। अब देखिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो open book examination होता है, कोरोना वायरस कोविड नाइन्टीन के चलते कुछ विश्वविद्यालयों ने ओपन बुक परीक्षा प्रणाली से यूजी फाइनल ईयर तथा पीजी फाइनल ईयर परीक्षा करवाने का फैसला किया है। देखिए, यूजी फाइनल और पीजी फाइनल ने फैसला किया है, परंतु आप याद रखिएगा फर्स्ट ईयर और second year, BSc first year या BA first year, BSc second year या बीए सेकेंड ईयर, इनमें भी open book examination ला सकते हैं। तो एकदम तैयार रहिएगा, आप इसको देख लीजिएगा किस प्रकार से आपके पेपर आता है और आपको किस प्रकार से जो मतलब क्वेश्चन है वो पहले ही प्रोवाइड करा, करा दिए जाते हैं कि भाई आपके ये क्वेश्चन पेपर आएगा। तो देखिए, एक एक करके बात करते हैं, एंड तक बने रहिएगा। एक एक क्वेश्चन को अपन यहाँ पर सोल्व करते हैं। तो ये सबसे पहले ये देखिए क्या है ओपन बुक एग्जाम, जो परीक्षा होती है ओपन बुक की वो क्या है। सबसे पहला क्वेश्चन यही आता है सभी स्टूडेंटों के मन में। तो देखिए यहाँ से देखिए क्या है ओपन बुक परीक्षा। ओपन बुक परीक्षा प्रणाली में परीक्षार्थियों को सवालों के जवाब देते समय अपने पाठ्य पुस्तक को नोट्स और अन्य स्वीकृत सामग्री की मदद लेने की अनुमति होती है। देखिए, सबसे बड़ी बात यहाँ पे यही है कि ओपन बुक परीक्षा प्रणाली में परीक्षार्थी को सवालों को जवाब देते समय आपको अपने पाठ्यक्रम और नोट्स आपको प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे, अर्थात उनमें से आप देखकर लिख सकते हैं। तो देखकर लिख सकते हैं तो फिर इसी प्रकार की ओपन बुक एग्जाम है, उसको इसी प्रकार से बनाया जाएगा कि आप उसमें देखकर भी नहीं लिख पाओगे। तो देखिए आगे तक बने रहिएगा। छात्र अपने घरों में बैठकर वेब पोर्टल से अपने अपने पाठ्यक्रम के प्रश्न पत्र डाउनलोड करेंगे और सवालों के जवाब उत्तर पुस्तिका में लिखकर भेजेंगे। देखिए, आप घर पर रहेंगे, घर पर यूनिवर्सिटी क्या करेगी, एक पेपर बनाएगी। इससे देखिए यूनिवर्सिटी को भी लाभ है, एक पेपर बनाएगी, एक पेपर बनाने के बाद वो उसको सभी स्टूडेंटों के जो ईमेल आईडी है उस पर डाल देगी। तो वहाँ पर घर, प्रत्येक के घर में, सभी स्टूडेंटों के घर में वो क्वेश्चन पत्र पहुँच जाएगा और उसका एक निश्चित टाइम दे दिया जाएगा जिसमें आप करके उसको वापस आगे भेज सकें। आगे देखिए, दूसरा क्वेश्चन आपका ये उठता है, ये ओपन बुक्स परीक्षा मॉडल किस प्रकार से होता है, ये जो मॉडल है किस प्रकार का होगा। देखिए, ओपन बुक परीक्षा मॉडल में परीक्षाएं दो प्रकार से आयोजित की जाती हैं। पहली, ओपन बुक परीक्षा मॉडल में परीक्षार्थी को विश्वविद्यालय परिसर में ही आने के लिए आने के लिए कहा जाता है। देखिए, ये सबसे बेस्ट रहेगा कि जो स्टूडेंट हैं उनको विद्यालय परिसर में ही आने के लिए कहा जाएगा। परंतु एक बात बताइए, यदि जो स्टूडेंट इस परिसर में पहुंच जाएंगे तो वो तो ऑफलाइन एग्जाम भी दे सकते हैं भाई, तो इस वजह से इसको नहीं किया जाएगा। और यदि यह भी किया जाता है तो ओपन बुक का मतलब क्या होता है, मतलब खुली किताब होती है आपके सामने, वहाँ पर उन्हें पेपर दे दिए जाए जाते हैं। स्टूडेंट परीक्षा देते समय अपने पाठ्य पुस्तक और अन्य सामग्री जो पेपर को हल करने में मददगार हो का उपयोग कर सकते हैं। देखिए, आप यदि यूनिवर्सिटी में भी आपको बुला लेते हैं तो वहाँ पर भी आपको बुक तो मिलेगी देखने के लिए। दूसरा मॉडल यूरोप के कुछ देशों में काफ़ी लोकप्रिय है, वहाँ परीक्षार्थियों को समय समय पर ऑनलाइन पेपर सेट भेजे जाते हैं। ये तो ऐसे ही है। आगे देखिए, तीसरा क्वेश्चन अपना बदल जाता है प्रश्नों का स्वरूप। तीसरा टॉपिक अपना यही है कि जो क्वेश्चन है उनका स्वरूप बदल जाता है, किस प्रकार से बदल जाता है। देखिए, कतिपय बुद्धिजीवियों का मानना है कि इस परीक्षा में कोई बुराई नहीं है, परंतु इसमें इस परीक्षा में कोई बुराई नहीं है, परंतु इसमें प्रश्नों का स्वरूप बदल जाएगा। ऐसे में अधिकतर सवाल विचारात्मक श्रेणी के होते हैं जिनका उत्तर देते समय तथ्यात्मक जानकारी की कम आवश्यकता होती है। यही कारण है कि परीक्षा देते समय साथ में पाठ्य पुस्तक होने के बाद भी परीक्षार्थी नकल नहीं कर सकते। देखिए, इसके अंदर क्या होता है, ये सब कहने की बात है कि पाठ्य पुस्तक सामने होने के बाद भी स्टूडेंट नकल नहीं कर सकते। देखिए, आजकल के स्टूडेंट बहुत मतलब हैवी हैं, तो वो सब कुछ कर सकते हैं। उनको एक बार बुक दे दोगे ना और आप कहीं से भी क्वेश्चन बना लो, वो पुटअप कर देंगे, उस क्वेश्चन को कर देंगे। तो इस बात की आपकी कोई परेशानी नहीं है। ओपन बुक एग्ज़ाम यदि होता है तो आपके मज़े हैं, कोई परेशानी नहीं है, क्योंकि यदि घर पे करवाते हैं ना तो बहुत आनंद आ जाएगा। आगे देखिए अगला क्वेश्चन है अपना, तो देखिए ये थी और ये है छात्र विरोध। देखिए अब जो स्टूडेंट पढ़ने वाले हैं, देखिए एक ये मेन टॉपिक है, छात्र कर रहे हैं इसका विरोध। दिल्ली विश्वविद्यालय के छात्र ओपन बुक टेस्ट के खिलाफ हैं। दिल्ली विश्वविद्यालय छात्र संघ ने भी इस पर अपनी आपत्ति जताई है। देखिए जो स्टूडेंट पढ़ने वाले हैं, जिनको लगता है कि हम कुछ कर सकते हैं, हमें परसेंटेज बनानी है, तो वो तो इस ओपन बुक एग्ज़ाम का विरोध करेंगे, क्योंकि जिन्होंने कुछ नहीं पढ़ा है, मतलब फिफ्टी परसेंट पढ़ा है, उनको पता है लगभग लगभग उनको याद नहीं है, तो उनको तो जैसे ओपन बुक एग्ज़ाम में कोई क्वेश्चन आता है कि कुछ भी आ जाता है, टेरिडोफाइटा से संबंधित कुछ भी आ जाता है और उनका पढ़ा हुआ रहता है, तो उनको पता रहता है ये उस चैप्टर में है, उस पार्ट में है, तो वो वो टेरिडोफाइटा वाले चैप्टर खोलेंगे और उससे वहाँ से क्वेश्चन को लिख देंगे, तो उनके लिए अच्छा है। और जिन्होंने कुछ भी नहीं पढ़ा है तो उनको तो पता ही नहीं रहेगा भाई टेरिडोफाइटा का चैप्टर कौन सा है, पूरी बुक को खंगाल देंगे, तो इस वजह से। और जिन्होंने पूरी सौ परसेंट अपनी तरफ से तैयारी कर रखी है, उन्होंने उन्होंने इस एग्ज़ाम का, ओपन बुक एग्ज़ाम का विरोध किया है, क्योंकि उन्होंने तो अपनी एक साल तक मेहनत की है और जो सौ परसेंट वाला पढ़ रहा है वो पचास परसेंट वाला उसके बराबर नंबर लेके आएगा, तो उनको तो लॉस होगा ही। इस वजह से वो इस एग्ज़ाम का विरोध कर रहे हैं। तो देखते हैं क्या होता है इस बार इस बार 2000 देखिए मैं आपको बता दूं 2021 में जो कोरोना चल रहा है वो यदि 2020 की तरह हैवी हो जाता है, 2020 की तरह हैवी हो जाता है, तो फिर सीधी सी बात है, जाहिर है कि आपके ओपन बुक एग्ज़ाम होंगे, इसको कोई नहीं रोक सकता है। तो आपको मैं बता दूं, आप देख रहे हैं अपना चैनल science Foundation, तो इसे एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।